तो आज मैं आपको एक पैपलन कुर्ती बनाना सिखाने वाली हूँ तो उसके लिए सबसे पहले हम आपपाट की कटिंग करेंगे उसके लिए मैंने ये 4-fold फैब्रिक लिया है जिसकी लेंद है 15 इंचे अब हम यहाँ पर शोल्डर का हाफ लेंगे तो मैं ले रही हूँ यहाँ पर 7 इंच उसके बाद यहाँ से नीची की तरफ हम लेंगे 7 इंच आर्मोल तो जितना भी आप है अपने अकॉर्डिंग लिए आप यहाँ पर मार्क कर सकते हैं तो मैंने लिया है 7 इंच और यहाँ पर हम इस तरह से लाइन बना देंगे उसके बाद हम चेस्ट का 1 फोर्ट लेंगे चेस्ट हमारी 34 है उसका 1 फोर्ट हो गया 8 इंच और प्लस हम इसमें 1.5 इंच का मार्जिन आड़ कर देंगे एक्स्ट्रा के लिए और यहाँ पर इस तरह से लाइन बना देंगे तो लेंट तो आप इसकी देख चुकी है टोटल 15 इंच लेंट है और यह 14 इंच की बनकर रेड़ी हो जाएगे यहाँ पर हम कमर का राउंड लेंगे तो मैं ले रहे हूँ यहाँ पर 7 इंच हमारी कमर है 28 इंच उसका 1 फोर्ट हो गया 7 इंच और देड़ इंच का मार्जिन तो यहाँ पर इस तरह से ले लिया है इन दोनों पॉइंच को हम इस तरह से क्रॉस में जॉइंट कर देंगे और उसके बाद हम यहाँ पर अपर की साइड में आर्मोल का मार्ग करेंगे तो जहाँ पर हमने सेंटर लिया है उस सेंटर से हम क्या करेंगे एक पॉइंट बनाएंगे देड़ इंच पर और यह हमारा इस तरह से बैक वाला आर्मोल हम ड्रॉ कर लेंगे उसके बाद half inch अंदर की तरफ एक मार्क करेंगे और half inch बार की तरफ इस तरह से एक मार्क करेंगे और इन दोनों points को जोड़ते हुआ हम एक armold रॉक कर लेंगे यह हमारा front वाला armold हैगा इस तरह से अब हम neck width लेंगे तो neck width में ले रहे हुँ यहापर 2 inch अगर आपको broad चाहिए तो आप 3 inch भी ले सकते हैं यहापर मैं ले रही हूँ 6 inch उसकी length उसके बाद हम यहाँ से भी 5 inch पर एक निशान लगाऊंगी मैं अभी यहाँ पर और यहाँ पर हम क्या करेंगे एक box बना लेंगे ताकि हम जो भी इसके अंदर shape दे वो इसके अंदर आया and properly cut हो सके तो यहाँ पर मैं simply round shape दे दूँगी इस तरह से यह front and back दोनों के लिए मेरा same रहेगा यहाँ पर मैं half inch की margin से एक slant मार दूँगी side में इस तरह से तो यह हम यहाँ पर कंदे का तिर्चाप पून होगा तो आप हम यहाँ से लेकर यहां तक और इस तरह से नीचे तक इसकी cutting कर देंगे तो आप लोग आप देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से इसकी cutting कर दी है अब हम इसमें से एक part जो है वो side में कर देंगे यह हमारा back वाला हो गया यह जो पार्ट है यहाँ पर हमने इसकी फ्रंट के आर्मोल की कटिंग नहीं की तो सबसे पहला हम यहाँ पर आर्मोल कट कर लेते हैं तो इस तरह से मैंने यह फ्रंट वाला आर्मोल कट कर लिया तो अब हम यह दोनों हमारे पार्ट रेडी हो चुके हैं इसके बाद हम जो है वह नीचे का घेरा कट कर लेंगे तो इस तरह मैंने ये ये फाबरिक लिया है जिससे मैंने इस तरह से 4-fold किया है पूरा हम राउंट घेरा यहां पर निकालने वाले हैं तो यहां पर हमारी कमर का 1-4 लेंगे तो मैं ले रहे हुए यहाँ पर 7 इंच थीक है तो यहाँ पर इस तरह से हमारी दोनों साइड फोल्डेड है फोल्डेड साब मार्किंग कर रहे हैं तो यहाँ पर मैं 7 इंच पर मार्क करूँगी और हलका सा राउंड शेप देते हुए यहां पर इस तरह से ले लूँगी तो यह हमारा 7 इंच कमर का जितना राउंड है उसका 1-4 हमें लेना है यहां से इसके लेंद है 13 इंच तो 13 इंच पर मैं क्या करूंगी इस तरह से लाइन बनाऊंगी यानि कि नीचे का घेरा जो है वो हमारा 13 इंच का बनकर रेडी होने वा हमारा पूरा यह राउंड जो है वो इस तरह से 13 इंच का बनकर रेडी हो चुका है अब जहां पर हमारी मार्किंग है वहां पर उसके उपर हमें इसे डाग बना लेना है इसके उपर हमें इसकी कटिंग कर देंगे तो इस तरह से नीचे का पूरा राउंड घेर जो है वो आ साथ है तो इस तरह सी यह नीचे का घेरा हमारा कट हो चुका है अब हम क्या करेंगे सलीव की कटिंग कर लेते हैं तो सलीव के लिए इतना पैब्रीक बच गया था जिससे मैंने 4 fold लिया है इस तरफ sleeves की आर्मोल लेंगे 7 inch and 1.5 inch का इस तरह से हम margin ले लेंगे and इस side में sleeves का open रखूंगी 5 inch and यहाँ पर भी 1.5 inch का margin लूँगी और इन दोनों line को मैं इस तरह से cross में joint कर दूँगी ठीके इसकी length जो होगी वो 14 inch इसकी length है 1.5 inch पर इस तरह से mark करूंगी नीचे की तरफ इस वाले corner से और इहाँ पर 2 inch की mark से इस तरह से line बना दूँगे and जैसा हमारे sleeves का curve shape रहता है वैसा shape हम यहाँ पर इस तरह से दे देंगे and इस marking के उपर हम as it is cutting कर देंगे तो इस तरह से हमारी cutting हो चुके है तो अब हम stitching करते हैं तो सबसे बहले हम neck ready कर लेंगे तो यहाँ पर हमें क्या करना है इस तरह से neck की पटी निकाल लेनी है 4 inch के यहाँ पर इस तरह से उसके उपर सिलाई लगा देनी है पटी को अंदर की तरफ fold कर देना है तो इस तरह से आपको front and back दोनों पार्ट में इसी तरह से आपको neck ready कर लेना है तो आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर neck ready कर लिया है यह हमारा back वाला पार्ट है इसकी भी neck ready कर लिया है अब हम यहाँ पर shoulder joint करेंगे तो यहाँ पर हम shoulders इस तरह से half inch की margin पर shoulder पर सिलाई लगा देंगे और जो भी extra fabric दिख रहा होगा वो हम बाद में cut कर लेंगे यह वाला इन यह वाला इस तरह से तो इस तरह से हमने shoulder यहाँ पर joint कर दिये हैं आप लोग देख सकते हैं जो extra था वो भी हमने यहाँ पर cut कर लिया है अब हम यहाँ पर sleeves joint करेंगे तो sleeves की एक तरफ आपको क्या करना है इस तरह से double fold करना है यहाँ पर and sleeves की जहाँ पर open रहेगी वहाँ पर and उसकी finishing कर लेनी है उसके बाद shoulder के center पर sleeves का center इस तरह से रख देना है and पूरे round में sleeves को लेकर सिलाई लगा देनी है तो as it is आपको दूसरे side में भी कर लेना है इस तरह से तो यहाँ पर भी sleeves attach हो जाएगा तो आप लोग देख सकते हैं हमने यहाँ पर sleeves attach होया है and यहाँ पर इसकी final fitting भी कर दिये जितना हमने margin लेया था उतना margin हमने minus करके यहाँ पर इसकी fitting कर दिये तो इसे हम सीधी side को turn कर लेते हैं यह camera defect वेजर से आपको थोड़ा सा color changes दिख रहा होगा बढ़ यह same color है fabric इसलिए तो अब हम क्या करेंगे नीचे का घेरा ready कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा दोनों side हमारी close है और दोनों side से waist to waist पकड़ कर हमें क्या करना है इस तरह से दोनों side में waist to waist पकड़ कर हमें इसके उपर सिलाई लगा देनी है तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एक पार हमारा अपर चोली का और नीचे वाला घेरे का पार इस तरह से लेना है और पूरे round में हमें इस तरह से सिलाई लगा देनी है तो इस तरह से सिलाई लग जाने के बाद यह पैपलन कुर्ती जो है वो बिल्कुल पिरेडी हो जाएगी और देन में इसका final look आपको दिखा दूँगी ध्रिज वो दो प्याई का जाएगी झाल झाल